नमस्कार दोस्तों, प्लस पॉइंट के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है Niket Shah. दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम लोग सीखने वाले एक ही बल्ब को हम लोग तीन अलग अलग स्विच से कैसे कंट्रोल किया जाता है। पहले आपने सुना रहेगा कि ड्यूअल switches, यानी कि एक बल्ब है और उसको दो स्विच से कंट्रोल करना है। मान लो कि एक ऑन है तो दूसरे ऑफ करेंगे तो चालू हो जाएगा, दोनों ऑफ रहेगा तो बंद होगा, दोनों ऑन रहेगा तो भी बंद होगा। मतलब ऑपोजिट डायरेक्शन में करेंगे तो जनरली बल्ब जो है चालू रहना चाहिए। जैसे कि एग्जांपल आपको यहाँ पे नजर आ रहा है, यहाँ पे दो switches है, बल्ब है, और समझो यहाँ पे स्टेयर केस में गया और इसने चालू किया तो बल्ब चालू हो गया, और ऊपर जाने के बाद ये स्विच को उल्टा किया तो बल्ब बंद हो जाएगा। तो इस तरह से ड्यूअल switches पे चलने वाले इक्विपमेंट्स आपने बहुत सारे देखे रहेंगे। यहाँ पे बात हो रही है ट्रिपल switches के ऊपर, यानी मान लो कि एक स्टेयर केस है, तीन दरवाजे हैं, ठीक है, मान लो ऐसा एक सिनारियो है, तीन अलग अलग फ्लोर पे दरवाजे हैं, बल्ब समझो एक ही है सबके बीच में। एग्जाम्पल है तो आराम से समझना इसको। मान लो कि तीनों फ्लोर के ऊपर अलग अलग switches लगी हुई है। यहां से समझो एक आदमी निकला और उसको स्विच चालू करने पर बल्ब चालू हो जाना चाहिए। समझो यहां से बल्ब यहां से आया और यहाँ पे स्विच उल्टा करने पर बल्ब बंद होना चाहिए, तो यहाँ पे निकला तो भी बंद या चालू कंट्रोल, मतलब तीनों बाजू से हम लोग बल्ब को कैसे कंट्रोल करें वो भी इंडिपेंडेंट स्विच के जरिए। मतलब तीनों के लिए स्विच एक ही रहेगी, समझ में आ रही है? स्विच अलग अलग है तीनों के लिए, लेकिन लाइन एक ही है, बल्ब एक ही है, और तीनों जन उसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये चीज भी पॉसिबल है। तो वो कैसे है वो इसी वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो मतलब सबसे पहले तो हम लोग क्या करेंगे, बेसिक जो आपको दो स्विच से एक बल्ब को कंट्रोल वाला ना, वो पहले सिस्टम समझ लेते हैं, उसके बाद में तीन स्विच पे एक बल्ब का कंट्रोल जो है वो उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले ड्यूअल स्विच क्या है ना उसको समझ लेते हैं। अभी दिखने में तो स्विच हमारे नॉर्मल स्विच के जैसी ही रहती है, लेकिन उसके पीछे की बाजू आपको ऐसे तीन कनेक्शंस मिलेंगे। पहले कनेक्शन को हम बोलते हैं L1 connection, दूसरे कनेक्शन को बोलते हैं L2 connection, और जो बीच वाला कनेक्शन रहता है उसको बोलते हैं कॉमन कनेक्शन। इतना समझ में आया? चलो बढ़िया। तो अभी मान लो कि जैसे मैंने बताया था कि दो switches है और एक बल्ब है, इस यही सिनारियो हम लोग लेते हैं। और ये जो कनेक्शंस है, मतलब मैं क्या करता हूँ ना, सबसे पहले ये दोनों स्विच को आपस में ऊपर का कनेक्शन और नीचे का कनेक्शन एक दूसरे के साथ में जोड़ देता हूँ, और फेज लाइन जो रहती है, फेज लाइन को मैं जोड़ देता हूँ यहां पे। समझ में, कॉमन टर्मिनल पे मैंने एक फेज लाइन को जोड़ दिया। अभी मैं क्या करूंगा, बल्ब के साथ में मुझे कनेक्शन करना है, तो बल्ब के साथ में कनेक्शन करने के लिए ये जो मिडल पॉइंट है, यहां से मैं जो आपका पॉजिटिव टर्मिनल है या आप उसको बोल सकते हैं लाइव वायर है, उसको मैं यहाँ पे बल्ब के साथ में कनेक्ट कर दूंगा, और न्यूट्रल वायर को मैंने बल्ब के दूसरे टर्मिनल से कनेक्ट कर दिया। ये डायरेक्ट कनेक्ट किया, उसको स्विच से कोई लेने देना नहीं रखा है। तो ये जो कनेक्शन है आपके सामने, जो कनेक्शन नजर आ रहा है, ये टू वे स्विच का कनेक्शन है। सर मैं टू वे स्विच काफी सिंपल है, काफी आसान है।
अभी हम लोग बात करते हैं थ्री switches वन बल्ब का कनेक्शन कैसे किया जाता है, जो हमारा मेन आज का टॉपिक है उस पर बात करते हैं। लेकिन ये जानने से पहले जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने ऑनलाइन में भी बहुत सारे कोर्सेज चालू कर दिए। वायरमैन है, मोटर रिवाइंडिंग है, होम अप्लायंसेज रिपेयरिंग है, इलेक्ट्रिशियन है, सोलार है, Mobile Repairing, फिर कंप्यूटर हार्डवेयर है, बेसिक्स है, कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर भी है, प्रोग्रामिंग भी है, एडवांस में रोबोटिक्स है, माइक्रो कंट्रोलर्स है, पाइथन है, बहुत सारे अनगिनत कोर्सेस है। ये सब कोर्सेज करने के लिए केवल मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है। ऐप का नाम है PlusPointTraining न्यू। ये आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। अधिक जानकारी चाहिए तो मेरा WhatsApp नंबर है, इस पर मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए तो मैं पूरी जानकारी आपको WhatsApp के माध्यम से भिजवा दूंगा। तो चलिए अभी देखते हैं हम लोग तीन स्विच को एक बल्ब, यानी कि एक बल्ब को तीन अलग अलग switches के जरिए कैसे नियंत्रित किया जाए उसका कनेक्शन। तो उसके लिए एक सबसे पहला इंपॉर्टेंट स्विच लेनी पड़ती है जिसको हम लोग बोलते हैं इंटरमीडिएट स्विच। आपने टू वे स्विच देखा था, उसमें कितने कनेक्शन थे? तीन, L1, L2 और कॉमन। यहाँ पे आपको चार कनेक्शन दिख रहे हैं, दिख रहे हैं? ये L1, L2, L3, L4, ऐसे चार कनेक्शन रहते हैं। यह है इंटरमीडिएट स्विच। मैं आपको इसमें ना दो डायग्राम बताऊंगा, एक with the help of intermediate switch, यानी कि इंटरमीडिएट स्विच का इस्तेमाल करके जो डायग्राम है या बल्ब को जो नियंत्रित करेगा वो, और विदाउट इंटरमीडिएट भी मैं बताऊंगा, यानी कि आपको दोनों कनेक्शंस में से कोई भी एक कनेक्शन कर सकते हैं। ये थोड़ा सा महंगा है और जल्दी मिलता भी नहीं है, इसलिए आप टू वे स्विच से भी कनेक्शन कर सकते हो, वो भी मैं इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना, पसंद आए तो लाइक और Share करना ना भूले अपने दोस्तों के साथ में। तो चलिए अभी सबसे पहले इंटरमीडिएट स्विच के कनेक्शंस के जरिए कैसे होता है वो देख लेते हैं। मान लो कि तीन मैंने, दो मैंने टू वे स्विच लिया और एक इंटरमीडिएट स्विच लिया, करेक्ट, वो जो चार पिन वाला है वो, और ये हमारे जो नॉर्मल टू वे स्विच है ना, तीन कनेक्शन वाले वो लिए हुए हैं। इसके अंदर कनेक्शंस कैसे होगा, सबसे पहले समझो एक बल्ब ले लिया, ओके, यहाँ पे मैंने एक नाम दे दिया, जो हमारे जो टू पिन प्लग्स है या टू पिन स्विच है, सॉरी मैंने प्लग बोल दिया लेकिन स्विच है, उसको मैंने नाम दे दिया ये एल वन एल टू, ये एल वन एल टू, ठीक है, ये हम लोग ने नाम पहले ही देख चुके थे। तो सबसे पहले इधर के L1 से इधर के, यानी कि इंटरमीडिएट जो स्विच है उसके भी L1 से मैंने कनेक्ट कर लिया। इसके बाद L2 को L3 के साथ में कनेक्ट कर लिया, यहाँ पे इसका जो L3 है उसको यहाँ पे L2 से मैंने कनेक्ट कर लिया। फिर दूसरा जो स्विच है उसके साथ में अगर मैं बात करूं तो इसका L2 को मैंने L4 के साथ में कनेक्ट कर दिया और L1 को L2 के साथ में कनेक्ट कर दिया। इतना कनेक्शन समझ में आया? ये तीनों अलग अलग स्विच से एक ही बल्ब को हम लोग ऑपरेट करने के लिए कनेक्शन बता रहे हैं, और ये जो स्विच है उसको बोलते हैं इंटरमीडिएट स्विच। ओके, अभी यहाँ पे बल्ब का कनेक्शन और लाइव वायर का कनेक्शन, तो लाइव का कनेक्शन समझो ये वाला है, मैंने कॉमन टर्मिनल पे लगा दिया इधर के। फिर बल्ब को जो लाइव वायर का कनेक्शन लगाना है इसके मिडल पॉइंट से, यानी इसके कॉमन पॉइंट से मैंने बल्ब के साथ में कनेक्शन कर दिया और ये न्यूट्रल वायर को कनेक्शन कर दिया।
ये हो गया हमारा तीन switches को एक बल्ब को कंट्रोल करने का डायग्राम। इस तरीके से आप तीन switches के जरिए एक ही बल्ब को ऑपरेट कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल काफी सारी जगह पे होता है, जैसे मैंने स्टेयर केस में होता है, टनल्स में भी होता है इसका यूज, हॉस्पिटल्स में भी कई सारी जगह पे ऐसा होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर मान लो आपको इंटरमीडिएट स्विच नहीं लेना है और टू वे स्विच के जरिए ही करना है तो भी आप कर सकते हो। कैसे? तो मान लो आपने तीन टू वे स्विच लिए और उसके जरिए इसको बल्ब को कंट्रोल करना है, तो कनेक्शन यहाँ पे थोड़े से बढ़ जाएगा, लेकिन बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है। देखते कैसे। सबसे पहले ये जो बीच वाले हिस्से है उसको हम लोग ने नाम दे दिया C one, C two, C three. Common वाला जो हिस्सा था उसको मैंने नाम दिया C one, C two and C three. इसके अलावा जो टर्मिनल्स है उसको मैंने नंबर दे दिया एल वन, एल टू पहले वाले स्विच को, दूसरे वाले स्विच को दिया एल थ्री, एल फोर, तीसरे वाले स्विच को दिया एल फाइव, एल सिक्स। ये नंबर समझ में आया? ठीक है, अभी कनेक्शन समझ लेते हैं। कनेक्शन के लिए सबसे पहले हमारा जो लाइव वायर है वो मैंने सी थ्री के साथ में कनेक्ट कर दिया। ये हमारा जो मेन लाइन से आने वाला लाइव वायर को मैंने किधर कनेक्ट किया, सी थ्री में कनेक्ट किया। न्यूट्रल को मैंने बल्ब के साथ में डायरेक्ट जोड़ दिया, उसका switches से साथ में कोई वास्ता नहीं, उस तरह से कनेक्शन कर लिया। अभी मेन कनेक्शन अभी स्टार्ट होते हैं, ध्यान से देखना। यहां का बल्ब का जो लाइव वायर है वो मैंने पहले नंबर की स्विच में सी वन में कनेक्ट कर दिया है। बल्ब के लाइव वायर को मैंने कनेक्ट कर दिया सी वन के साथ में। अभी आगे के कनेक्शंस देखते हैं। अभी सी टू से सी थ्री में एक कनेक्शन जाएगा। यहां पे मिडल पॉइंट हो गया, इधर का मिडल पॉइंट हो गया था, इधर का बाकी था, तो इसको भी हमें लाइव वायर से Support देना पड़ता है, यानी कि लाइव वायर से सप्लाई देना पड़ता है। तो यहां से सप्लाई मैंने लाइव वायर से जो सप्लाई है सी थ्री से मैंने सी टू पे कनेक्शन कर दिया एक। समझ में आई बात इतनी? ठीक है, ये हमारे मिडल पॉइंट के कनेक्शंस खत्म हो गए। अभी L one, L two, L three, L four, L five, L six ये सबके कनेक्शंस देखते हैं। तो सबसे पहले एल वन और एल फोर को आपस में जोड़ दिया, एल टू और एल थ्री को आपस में जोड़ दिया, एल थ्री और एल सिक्स को आपस में जोड़ दिया, एल फोर और एल फाइव को आपने आपस में जोड़ दिया। कनेक्शन समझ में आया? बहुत ही सिंपल कनेक्शन मैंने बताया। ये देखिए लाइव वायर आपका सी थ्री में गया है और फेज वायर जो लाइव का बल्ब के साथ में जो टर्मिनल गया वो सी वन से होते हुए गया। सी टू के पास कोई सप्लाई नहीं था तो सी थ्री से ही हम लोग ने सी टू को भी सप्लाई अलग से दे दिया। न्यूट्रल वायर हमारे बल्ब को डायरेक्टली मिल गया है। एल वन को एल टू एल फोर के साथ में जोड़ दिया। इसी तरह से एल फोर का दूसरा कनेक्शन एल फाइव के साथ में जोड़ दिया। एल टू का कनेक्शन एल थ्री के साथ में और एल थ्री से और एक कनेक्शन एल सिक्स के साथ में। इस तरह से सब कनेक्शन आपस में जोड़ दिए और ये हो गया आपका तीन स्विच के एक बल्ब को ऑपरेट करने का तरीका। ये लाइव प्रैक्टिकल करके देखो, हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल होगा ही। खाली मैं बता देता हूं इसमें ऑपरेशन कैसे होगा।
ये जब भी बंद रहेगा और ये चालू रहेगा तो काम करेगा, ये चालू रहेगा तो तीनों ये बल्ब बंद हो जाएगा, अगर ये चालू रहेगा तो ये चालू होगा, ये चालू होगा तो ये चालू होगा, इस तरह से काम करेगा। तो करके देखेंगे तो प्रैक्टिकल समझ में आएगा, वरना प्रैक्टिकल नहीं समझ में आने वाला है, ठीक है। ये भी ऑप्शन है, इसके पहले जो मैंने इंटरमीडिएट स्विच के जरिए दिखाया ये भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, और इसके बाद जो ये वाला ऑप्शन दिखाया है वो भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। दोनों ट्राई करके देखो, इंटरमीडिएट स्विच नहीं मिली तो टू वे स्विच का भी आप यूज करके देख सकते हो। आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आ रहेगा, शॉर्ट एंड स्वीट वीडियो था। पसंद आया तो लाइक और Share करना ना भूले अपने दोस्तों के साथ में। साथ ही साथ जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने ऑनलाइन में बहुत सारे कोर्सेज हैं हमारे पास, एक बार खाली ऐप डाउनलोड करो। अभी तो एयर कंडीशन रिपेयरिंग का भी कोर्स हम लोग चालू कर रहे हैं। अधिक जानकारी चाहिए Online Courses के लिए तो ये मेरा WhatsApp नंबर है, इसमें मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए तो मैं पूरी जानकारी आपको Online Courses के रिलेटेड दे दूंगा। साथ ही साथ अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो Subscribe का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए, ताकि मेरे जो भी नए वीडियोस आएगा उसको नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए इस वीडियो में इतना ही, थैंक्स फॉर लिसनिंग।